सॉल्यूशन चैप्टर बात करते हैं सॉल्यूशन एंड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज की। फिजिकल CHEMISTRY का पहला चैप्टर 12th क्लास के अंदर, नीट और जेई दोनों के हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये चैप्टर। देखते हैं चैप्टर के अंदर सेलेक्टेड टिप्स और ट्रिक्स क्या-क्या है। तो चैप्टर के स्टार्टिंग के अंदर बात करते हैं टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन की। तो टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन के अंदर टोटल मिला करके 9 टाइप्स के सॉल्यूशंस एग्जिस्ट करते हैं। ये जो 9 टाइप्स के सॉल्यूशंस होते हैं, इन 9 टाइप्स के सॉल्यूशंस के अंदर सॉल्यूशन की 3 मेजर कैटेगरी होती है। पहली होती है सॉलिड सॉल्यूशन, दूसरी होती है लिक्विड सॉल्यूशन, लिक्विड सॉल्यूशन और तीसरी होती है गैसियस सॉल्यूशन। 3 टाइप के सॉलिड सॉल्यूशन, 3 टाइप के लिक्विड सॉल्यूशन और 3 टाइप के गैसियस सॉल्यूशन होते हैं। तो इस हिसाब से टोटल मिला करके 9 टाइप्स के सॉल्यूशंस एग्जिस्ट करते हैं। अब इन 9 टाइप्स के सॉल्यूशंस में से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है लिक्विड सॉल्यूशन, जिसमें कि हम या तो गैस को लिक्विड के अंदर डालेंगे, या फिर हम लिक्विड को लिक्विड के अंदर डालेंगे, या फिर हम किसी सॉलिड को लिक्विड के अंदर डालेंगे। जब हम किसी गैस को लिक्विड के अंदर डिसॉल्व कराएंगे तो इसको एक्सप्लेन करने के लिए हमें चाहिएगा हेनरी लॉ, और जब किसी लिक्विड को लिक्विड में या सॉलिड को लिक्विड में डिसॉल्व कराएंगे तो इसको समझने के लिए हमें चाहिएगा RAOULTS LAW. तो चैप्टर के अंदर ये दो मेजर लॉ है, पहला हेनरी लॉ और दूसरा RAOULTS LAW. लेकिन किसी भी सोल्यूशन के अंदर दो चीजें प्रेजेंट होती हैं, तो सोल्यूशन को बनाने के लिए जो दो चीजें चाहिए उनमें से एक होता है सॉल्यूट, जिसको रिप्रेजेंट करेंगे कैपिटल बी से, और दूसरा होता है सॉल्वेंट, जिसको रिप्रेजेंट कर दिया कैपिटल ए से। तो बन करके आने वाला सोल्यूशन क्या कहलाएगा, ए प्लस बी। जो सॉल्यूट होता है किसी भी सोल्यूशन के अंदर इसका अमाउंट हमेशा कम रखा जाता है, और जो सॉल्वेंट होता है उसका अमाउंट हमेशा एक्सेस के अंदर रखा जाता है। तो सॉल्वेंट हमेशा ज़्यादा होता है, सॉल्यूट हमेशा कम होता है, तभी बन करके आता है सोल्यूशन।
तो सोल्यूशन बनाने के लिए आपको दो चीजें चाहिए, एक चाहिए सॉल्यूट और दूसरा चाहिए सॉल्वेंट। सॉल्यूट का अमाउंट कम होना चाहिए, सॉल्वेंट का अमाउंट ज्यादा होना चाहिए, तभी बन करके आएगा एक सोल्यूशन। टोटल मिला के सोल्यूशन कितने टाइप के होते हैं? नाइन टाइप्स के। जब किसी सोल्यूशन के अंदर किसी एक गिवन सॉल्वेंट के अंदर एक ही सॉल्यूट प्रेजेंट हो तो इस टाइप का जो सोल्यूशन होता है वो कहलाता है बाइनरी सोल्यूशन। तो बाइनरी सोल्यूशन कितने टाइप्स के हो गए? नाइन टाइप्स के। यहाँ कैटेगरी जो सोल्यूशन की चल रही है उसे याद रखना है कि वो सोल्यूशन जो होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए, होमोजीनियस। तो हम यहाँ पर जो सोल्यूशन पढ़ाने जा रहे हैं वो कैसा है? Homogeneous binary solution. बात करते हैं मोड ऑफ एक्सप्रेसिंग कंसंट्रेशन की। मोड ऑफ एक्सप्रेसिंग कंसंट्रेशन, तो कंसंट्रेशन को एक्सप्रेस करने के क्या-क्या मोड है? तो किसी भी सोल्यूशन के अंदर सोल्यूशन डाइल्यूट होगा, कंसंट्रेट होगा, ये कौन डिसाइड करेगा? सॉल्यूट। तो इस मोड को एक्सप्रेस करने के लिए सेवन तरीके, सेवन मेथड्स होते हैं, जिसमें से कि पहला है मोलैरिटी, जिसको रिप्रेजेंट करेंगे कैपिटल एम से। दूसरा है नॉर्मेलिटी, जिसको रिप्रेजेंट करेंगे कैपिटल एन से। तीसरा है मोलैलिटी, रिप्रेजेंट करेंगे स्मॉल एम से। चौथा है मोल फ्रैक्शन, रिप्रेजेंट करेंगे एक्स से। पांचवा है परसेंटेज, छठा है parts per million, parts per million, in short इसको बोला जाता है पीपीएम। और सातवां है फॉर्मेलिटी। तो सोल्यूशन की कंसंट्रेशन को एक्सप्रेस करने के लिए टोटल मिला के सेवन मेजर मेथड्स हो गए। पहला मोलैरिटी, दूसरा नॉर्मेलिटी, तीसरा मोलैलिटी, चौथा मोल फ्रैक्शन, पांचवा परसेंटेज, छठा पार्ट्स पर मिलियन और सातवां फॉर्मेलिटी। तो ये सेवन मेजर मेथड्स हैं कंसंट्रेशन को एक्सप्रेस करने के लिए। अब इनमें से कंसंट्रेशन को कॉमनली जो एक्सप्रेस किया जाता है वो मोलैरिटी के टर्म में किया जाता है, यानी कि मोस्ट कॉमन मेथड जो है वो कौन है? मोलैरिटी। कंसंट्रेशन को कॉमनली एक्सप्रेस करने के लिए जिस मेथड का यूज होता है वो क्या है? मोलैरिटी। उसके बाद मोस्ट कॉमन मेथड के अंदर नाम बताया मैंने मोलैरिटी का। This is the most common method जिसकी एसआई यूनिट होती है मोल पर लीटर।
और जो बेस्ट मेथड है उसका नाम है molality. Best one is molality, ठीक है। It is not the common method, it is the best method. The most common method is molarity and the best method is molality. तो बात मोलैलिटी में करेंगे कि मोलैलिटी कंसंट्रेशन को एक्सप्रेस करने का बेस्ट मेथड क्यों है। तो ये जब मोलैलिटी डिस्कस करेंगे तब उसके अंदर मैं आपको ये बात बताऊंगा। अभी आपको ये याद रखना है कि कंसंट्रेशन को एक्सप्रेस करने के जो सेवन मेजर मेथड्स हैं वो कौन-कौन से हैं। पहला मोलैरिटी, दूसरा नॉर्मेलिटी, तीसरा मोलैरिटी, चौथा मोल फ्रैक्शन, पांचवा परसेंटेज, छठा पार्ट्स पर मिलियन और सातवां फॉर्मेलिटी। सबसे पहले बात करते हैं मोलैरिटी की। रिप्रेजेंट करेंगे कैपिटल एम से। मोलैरिटी का मतलब होता है number of moles of solute dissolved per liter of solution, that is mole per liter इसकी यूनिट होगी। सॉल्यूट के कितने मोल्स आपने एक लीटर सॉल्यूशन में डिसॉल्व कराए हैं, ये चीज कहलाती है मोलैरिटी। अब ये जो मोलैरिटी है कैपिटल एम से डिनोट किया, सॉल्यूट के नंबर ऑफ मोल्स को रिप्रेजेंट कर दिया एनबी से, वॉल्यूम लीटर के अंदर। तो ये आ गई आपके पास मोलैरिटी के लिए फॉर्मूला। यूनिट आ गई मोल पर लीटर, या आप बोल ले इसे मोलर, रिप्रेजेंट कर दें कैपिटल एम से। अब एनबी का मतलब है number of moles of solute, और सॉल्यूट के नंबर ऑफ मोल्स निकालने के लिए जो फॉर्मूला आप यूज करेंगे वो फॉर्मूला होगा W B upon M B, जिसमें कि डब्ल्यू बी का मतलब हो गया given weight of the solute, given weight of solute, और एम बी का मतलब हो गया मॉलिक्यूलर वेट या molecular mass of solute. Got it? तो फॉर्मूले के अंदर जो एनबी है उसका मतलब है given weight of solute upon molecular weight of solute, जिससे कैलकुलेट क्या हो जाएगा number of moles of solute. तो मोलैरिटी का जो फॉर्मूला आया वो आया given weight of the solute upon molecular weight of the solute. अब क्वेश्चन के अंदर वॉल्यूम लीटर के अंदर दिया हुआ है, अगर उसे एमएल में कन्वर्ट करना है तो ऊपर तक कर दो थाउजेंड का मल्टीप्लाई, नीचे कर दो वॉल्यूम सोल्यूशन का एमएल के अंदर। तो ये बन करके आ गया आप, आप लोगों के पास फॉर्मूला मोलैरिटी का, that is W B upon M B into thousand upon volume of solution in M L.
अगर क्वेश्चन की बात करें और क्वेश्चन में कहता है कि 49 gram H two S O four in 250 M L solution, question में कैलकुलेट करवाता है मोलैरिटी, मोलैरिटी की वैल्यू निकालनी है, तो निकालने के लिए क्या करोगे, गिवन वेट क्या दिया हुआ है सॉल्यूट का 49, एच टू एस ओ फोर का मॉलिक्यूलर वेट कितना हो गया, तो एच टू एस ओ फोर का मॉलिक्यूलर वेट होता है 98, 98 is the molecular weight of H two S O four. उसके बाद इन 2000 वॉल्यूम क्वेश्चन में कितना दिया हुआ है 250 एम एल, तो उसे यहाँ पुट कर दो 250, पूरे कैलकुलेशन को सॉल्व कर लो। तो वैल्यू सॉल्व करने पर ये गया 4 टाइम्स के अंदर, इट इज 40, 1/2 इसकी वैल्यू हो गई, ठीक। तो वैल्यू आ गई निकल करके 2 मोल पर लीटर, गॉट इट। तो आंसर आ गया मोलैरिटी का निकल करके 2 मोल पर लीटर। यानी क्वेश्चन के अंदर आपसे बोला हुआ था 49 ग्राम एच टू एस ओ फोर को 250 एम एल सोल्यूशन में आपने डिसॉल्व कराया, आपको मोलैरिटी कैलकुलेट करनी है, तो मोलैरिटी के लिए फॉर्मूला आ गया given weight upon molecular weight into 1000 upon volume of solution in millilitre. अब ये जो फॉर्मूला आ रहा है मोलैरिटी का, इस फॉर्मूले के अंदर मोलैरिटी इनवर्स किसके जा रही है, वॉल्यूम के। वी क्या है, वॉल्यूम। जिससे ये समझ में आता है कि अगर आपने वॉल्यूम बढ़ा दिया तो सोल्यूशन की मोलैरिटी कम हो जाएगी, यानी वॉल्यूम जितना कम होगा मोलैरिटी उतनी ज़्यादा होगी, और वॉल्यूम जितना ज़्यादा होगा मोलैरिटी उतनी कम होगी। मोलैरिटी का जो आपके पास फॉर्मूला है वो है given weight of the solute upon molecular weight into 1000 upon volume of solution in M L. अब इस फॉर्मूले के अंदर जो इतना पार्ट आपको दिखाई दे रहा है, इतना पार्ट जो है वो कहलाता है स्ट्रेंथ, जिसकी एसआई यूनिट होती है ग्राम पर लीटर। और स्ट्रेंथ के लिए फॉर्मूला होता है W B into thousand upon volume of solution in M L. Got it? तो हम बोल सकते हैं कि मोलैरिटी का फॉर्मूला स्ट्रेंथ अपॉन मॉलिक्यूलर वेट भी होता है। तो यहाँ से अगर हम स्ट्रेंथ के लिए फॉर्मूला बनाएं तो स्ट्रेंथ के लिए हमारे पास जो फॉर्मूला बन करके आएगा वो आएगा मोलैरिटी इनटू मॉलिक्यूलर वेट, यानी ये वाला जो मॉलिक्यूलर वेट है वो मोलैरिटी में मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो ऐसा करने से आपके पास स्ट्रेंथ के लिए फॉर्मूला बन करके आ गया। तो ये हो गया स्ट्रेंथ के लिए फॉर्मूला। अगर सोल्यूशन की स्ट्रेंथ निकालनी है मोलैरिटी के टर्म में तो गिवन सोल्यूट के मोलर मास का मोलैरिटी में मल्टीप्लाई कर दीजिए, स्ट्रेंथ कैलकुलेट हो जाएगा। Got it? अब आपको जो फॉर्मूला बताया मोलैरिटी का, given weight upon molecular weight into thousand upon volume of solution M L, इसमें बी का मतलब क्या है, सोल्यूट के लिए। Got it? तो यहाँ जो मोलैरिटी का ये फॉर्मूला आ रहा है, जैसा कि मैंने बोला कि मोलैरिटी इनवर्स किसके होती है, वॉल्यूम के। तो मान लो कि आपके पास ये एक सोल्यूशन है, इस सोल्यूशन के अंदर इसका वॉल्यूम है वी वन, मोलैरिटी है एम वन, और आप इसके अंदर बाहर से वाटर को लेकर के ऐड कर दें। तो जैसे ही आप वाटर ऐड करते हैं तो जो नया सोल्यूशन बन करके आता है, वाटर ऐड करने के बाद उसका वॉल्यूम हो गया वी टू और मोलैरिटी हो गई एम टू, और आपको क्वेश्चन के अंदर मोलैरिटी की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, तो इम्प्लाई कर दीजिए M one V one is equals to M two V two. Got it? यहाँ से आपके पास वी टू की वैल्यू या एम टू की वैल्यू जो भी निकालनी हो वो कैलकुलेट हो जाएगी। फॉर्मूले को बोलते हैं dilution formula. The formula is known as dilution formula. Similarly अगर आपके पास ये एक सोल्यूशन है जिसकी मोलरिटी एम वन है, वॉल्यूम है वी वन, ये दूसरा सोल्यूशन है जिसकी मोलरिटी है एम टू और वॉल्यूम है वी टू, और आपने दोनों सोल्यूशन को मिक्स कर दिया। मिक्स करके आपने जो नया सोल्यूशन बनाया उसका फाइनल वॉल्यूम हो गया V one plus V two. आपको मोलरिटी कैलकुलेट करनी है, तो मोलरिटी का answer M one plus M two तो नहीं होने वाला। क्यों? क्योंकि वॉल्यूम तो बढ़ गया है। अब अगर वॉल्यूम बढ़ जाएगा तो मोलरिटी तो कम हो जाएगी ना, मोलरिटी बढ़ेगी थोड़ा ना, मोलरिटी तो कम हो जाएगी। तो इसलिए आप क्या करोगे, नई मोलरिटी कैलकुलेट करने के लिए अप्लाई करोगे M one V one plus M two V two upon V one plus V two. Got it? तो इस फॉर्मूले की मदद से रिजल्टिंग सोल्यूशन की मोलरिटी कैलकुलेट हो जाएगी।
बात करते हैं relation between mass percentage, density and molarity, यानी कि मोलैरिटी, मास परसेंटेज यानी वेट परसेंटेज और डेंसिटी में क्या रिलेशन होता है। अगर क्वेश्चन के अंदर कभी आपको सॉल्यूशन का मास परसेंटेज दे दे, डेंसिटी दे दे और क्वेश्चन में मोलैरिटी कैलकुलेट करवाता है, तो मोलैरिटी कैलकुलेट करने के लिए एक सिंपल सा फॉर्मूला बता रहा हूं मैं आपको। तो मोलैरिटी कैलकुलेट करने के लिए अप्लाई कर दीजिए P D ten upon G M M, P D ten upon G M M, got it. Molarity formula calculate होकर के आ जाएगा P D ten upon G M M. इसमें पी का मतलब है सवाल में दिया हुआ परसेंटेज, डी का मतलब है डेंसिटी, टेन एक न्यूमेरिकल फैक्टर है और जी एम एम का मतलब है molecular mass of solute. Got it? जैसे कि क्वेश्चन में कहता है five percent glucose solution by mass of density is equals to two point five two gram per ml, find molarity. Question के अंदर मोलैरिटी निकालनी है, ऊपर वाले फॉर्मूले का यूज कर लीजिए। तो ऊपर वाले फॉर्मूले का जब आप यूज करते हैं तो उस फॉर्मूले के अंदर जो परसेंटेज है वो आपको कितना दिया हुआ है, फाइव परसेंट। डेंसिटी आपको क्वेश्चन में कितनी दी हुई है, तो वो दी हुई है two point five two into ten कर दीजिए और डिवाइड कर दीजिए ग्लूकोज के मॉलिक्यूलर मास से। तो ग्लूकोज का मॉलिक्यूलर मास कितना होता है, वन एट्टी। फॉर्मूला क्या होता है, C six H twelve O six. तो ग्लूकोज का मॉलिक्यूलर मास कितना आएगा निकल करके, वन एट्टी, उसमें पुट कर दीजिए, मोलैरिटी का आंसर आ जाएगा। तो मोलैरिटी के लिए जो फॉर्मूला बताया वो आया given weight upon molecular weight in two thousand upon volume of solution in M L.
अब फॉर्मूले के अंदर मोलरिटी किसके इनवर्स आ रही है? वॉल्यूम के, और वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के अकॉर्डिंग टू चार्ल्स लॉ। यानी कि अगर आप टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो वॉल्यूम बढ़ जाएगा, और अगर वॉल्यूम बढ़ गया तो मोलरिटी की वैल्यू कम हो जाएगी। तो हम ये बोल सकते हैं कि मोलरिटी जो है वो टेम्परेचर पर डिपेंडेंट है। कैसे डिपेंडेंट है? तो इनवर्स है टेम्परेचर के, यानी कि अगर आप टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो सोल्यूशन जो है उसकी मोलरिटी कम हो जाएगी। तो इसलिए मोलरिटी कंसंट्रेशन को एक्सप्रेस करने का बेस्ट मेथड नहीं है, क्योंकि ये किस पर डिपेंडेंट है? टेम्परेचर पर डिपेंडेंट है। Got it? That's why molarity is not the best method for expressing concentration because it is temperature dependent. Next बात करते हैं अगले फॉर्मूले की। तो सेकंड है हमारे पास नॉर्मेलिटी, रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल एन से, और नॉर्मेलिटी का मतलब होता है number of gram equivalent of solute dissolve per litre of solution. Number of gram equivalent of solute dissolve per liter of solution is known as normality. अब नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट कैसे निकालोगे? तो नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट किसी भी चीज के निकालने का तरीका होता है, उस सब्सटेंस का weight divide by equivalent weight, क्योंकि निकालना तो सॉल्यूट के लिए है, सॉल्यूट को दिखा दिया बी से, तो सॉल्यूट का अगर आपको ग्राम इक्विवेलेंट निकालना है तो सॉल्यूट का जो भी गिवन वेट है उसको डिवाइड कर दीजिए उसके इक्विवेलेंट वेट से, तो इससे कैलकुलेट हो जाएगा सॉल्यूट का number of gram equivalent. Got it? तो यहाँ से अब आप नॉर्मेलिटी के लिए फॉर्मूला बना लीजिए। तो नॉर्मेलिटी का यहाँ से फॉर्मूला बन करके आएगा given weight upon equivalent weight of the solute, क्योंकि क्वेश्चन में दिया हुआ है वॉल्यूम किसमें होना चाहिए, लीटर के अंदर, और अगर एमएल में है तो ऊपर कर दीजिए थाउजेंड का मल्टीप्लाई और नीचे कर दीजिए वॉल्यूम इन एमएल। तो ये बन करके आ गया आपके पास नॉर्मेलिटी के लिए formula, that is given weight upon equivalent weight of the solute into thousand upon volume of solution in ml. Normality भी किसके इनवर्स आ रही है, वॉल्यूम के, तो इसलिए नॉर्मेलिटी भी किस पर डिपेंडेंट हो जाएगी, टेम्परेचर पर। तो ये भी कंसंट्रेशन को एक्सप्रेस करने का बेस्ट मेथड नहीं है, क्योंकि ये भी किस पर डिपेंडेंट है, टेम्परेचर पर।
नॉर्मेलिटी का जो फॉर्मूला बताया वो बताया given weight upon equivalent weight of the solute in 2000 upon volume of solution in ml. Dilution फॉर्मूले की बात करें तो यहाँ पर भी इंप्लाई हो सकता है N one V one is equals to N two V two. जैसे कि मोलरिटी में यूज किया वैसे ही आप नॉर्मेलिटी में भी यूज कर सकते हैं। अब इस पूरे फॉर्मूले के अंदर जो ऊपर वाला पार्ट आपको दिख रहा है, इतना पार्ट कहलाता है स्ट्रेंथ, जिसकी एसआई यूनिट होती है ग्राम पर लीटर। तो स्ट्रेंथ के लिए फॉर्मूला हो गया given weight into thousand upon volume of solution in ML. तो नॉर्मेलिटी का फॉर्मूला बन गया स्ट्रेंथ के टर्म में, normality is equals to strength upon equivalent weight of the solute, that is B. ठीक है, अब आप क्या करो, यहां से एक सिंपल सी बात ये समझो कि आप यहां से स्ट्रेंथ के लिए अलग से एक फॉर्मूला बना लो, तो स्ट्रेंथ के लिए फॉर्मूला बन करके आ जाएगा normality into equivalent weight of the solute, यानी ये वाला इक्विवेलेंट वेट नॉर्मेलिटी में कर दो मल्टीप्लाई, तो स्ट्रेंथ के लिए फॉर्मूला आ गया। ठीक है, अब एक काम की बात भाई, आपने पहले जो स्ट्रेंथ का फॉर्मूला बनाया था वो बनाया था molarity into molecular weight of the solute, molecular weight of the solute. और आपने जो दूसरा स्ट्रेंथ का फॉर्मूला बनाया है नॉर्मेलिटी के टर्म में, वो आया है normality into equivalent weight of the solute. Got it? तो ये दोनों किसके फॉर्मूले हैं? स्ट्रेंथ के। अब अगर दोनों को कंपेयर कर लें तो कंपेयर करने पे फॉर्मूला बन के आएगा normality into equivalent weight of the solute is equals to molarity into molecular weight of the solute. Got it? अब ये जो इक्विवेलेंट वेट आपको दिखाई दे रहा है, इक्विवेलेंट वेट, इस इक्विवेलेंट वेट का जो अपना खुद का फॉर्मूला होता है वो होता है molecular weight divide by X factor. Molecular weight divide by X factor, ये किसका फॉर्मूला है? इक्विवेलेंट वेट का। तो इस इक्विवेलेंट वेट के फॉर्मूले को उठा करके इस फॉर्मूले के अंदर पुट कर दीजिए। तो जैसे ही आप इसे पुट करेंगे तो आपके पास नॉर्मेलिटी का फॉर्मूला आएगा, आपके पास नॉर्मेलिटी का फॉर्मूला आएगा मोलैरिटी इंटू एक्स फैक्टर, क्योंकि मॉलिक्यूलर वेट से तो मॉलिक्यूलर वेट कट जाएगा ना, तो नॉर्मेलिटी का फॉर्मूला आ गया मोलैरिटी इंटू एक्स फैक्टर। तो ये रिलेशन डेवलप हो गया नॉर्मेलिटी और मोलैरिटी के बीच में। तो नॉर्मेलिटी का फॉर्मूला आया मोलैरिटी इंटू एक्स फैक्टर। अब बात करते हैं एक्स फैक्टर की। एसिड या बेस का कोई भी क्वेश्चन हुआ तो एसिड के केस के अंदर एक्स फैक्टर बताएगा कि वो एसिड कितने एच आयन देता है, और बेस के केस के अंदर एक्स फैक्टर बताएगा कि वो बेस कितने ओ एच आयन देगा। एग्जाम्पल के तौर पर मान लो एच टू एस ओ फोर नाम का कोई एसिड है और आपको पता है कि एच टू एस ओ फोर जब ब्रेक करेगा तो दो एच आयन देगा, एक सल्फेट आयन देगा। तो एच टू एस ओ फोर के अंदर अगर आपको एक्स फैक्टर की वैल्यू की नीड है तो एक्स फैक्टर की वैल्यू यहाँ कितनी हो गई, टू, क्योंकि एच टू एस ओ फोर ने कितने एच आयन दिए, टू एच आयन। तो एक्स फैक्टर की वैल्यू एसिड के केस में रिप्रेजेंट करती है number of H ions, which is known as basicity, which is known as basicity, while OH ion का नंबर कहलाता है एसिडिटी। Got it? तो एक्स फैक्टर की वैल्यू एच टू एस ओ फोर के केस में कितनी आ रही है, टू। अब अगर आपसे क्वेश्चन में कहता है कि 49 ग्राम H two S O four in two fifty M L solution, पहले पार्ट में कहता है फाइंड मोलैरिटी और सेकंड पार्ट में कहता है फाइंड नॉर्मेलिटी। आपको दो बातें कैलकुलेट करनी है, यानी कि मोलैरिटी और नॉर्मेलिटी। तो आप नॉर्मेलिटी और मोलैरिटी को कैसे कैलकुलेट करोगे? तो कैलकुलेट करने के लिए सबसे पहला फॉर्मूला आप लगा लो मोलैरिटी का, जो था given weight upon molecular weight of the solute in two thousand upon volume of solution M L. Given weight H two S O four का forty nine, molecular weight ninety eight in two thousand, volume है आपके पास टू फिफ्टी। सॉल्व कर लिया, पहले भी निकाल चुके हैं इसका आंसर। तो इसका आंसर आ गया मोलैरिटी का टू मोल पर लीटर। अब आपको निकालनी है नॉर्मेलिटी। तो ऊपर आपको अभी फॉर्मूला बताया था, क्या फॉर्मूला था? तो फॉर्मूला था नॉर्मेलिटी निकालने के लिए मोलैरिटी इंटू एक्स फैक्टर का। तो बस आप इस फॉर्मूले का यूज कर लीजिए, मोलैरिटी इंटू एक्स फैक्टर का। मोलैरिटी आपने टू निकाली है और एक्स फैक्टर की वैल्यू कितनी है, तो एच टू एस ओ फोर कितने एच आयन देता है, दो, तो एक्स फैक्टर की वैल्यू हो गई टू, तो आंसर हो गया फोर, यूनिट लगा दीजिए एन, यानी कि four normal. This is the answer.
नेक्स्ट बात होती है आपके पास अगले फॉर्मूले की, जिसका नाम है मोलैलिटी। तो मोलैलिटी का मतलब होता है number of moles of solute dissolve per KG of the solvent, यानी कि सॉल्यूट के कितने मोल्स आपने पर केजी सॉल्वेंट में डिसॉल्व कराए हैं, ये चीज कहलाती है मोलैलिटी। गौर करने वाली बात यहाँ पर यह है कि यहाँ पर जो भी मोल डिसॉल्व कराए जा रहे हैं सॉल्यूट के, वो पर केजी सॉल्वेंट में डिसॉल्व कराए जा रहे हैं, यानी सॉल्वेंट का यहाँ पर मास इन्वॉल्व हो रहा है, वॉल्यूम इन्वॉल्व नहीं हो रहा है। इसकी यूनिट आती है मोल पर केजी, जिसको कि इन शॉर्ट बोला जाता है molal, M O L A L, small M से इसको रिप्रेजेंट करेंगे। तो ये आ गया आपके पास मोलैलिटी के लिए फॉर्मूला। तो मोलैलिटी के लिए फॉर्मूला हो गया नंबर ऑफ मोल्स, यानी कि N B, number of moles किसका निकालेंगे, सॉल्यूट का, डिवाइड करेंगे वेट ऑफ द सॉल्वेंट से, यानी कि रिप्रेजेंट कर दिया मैंने डब्ल्यू ए से, ए का यानी मतलब सॉल्वेंट, वेट सॉल्वेंट का किसमें होना चाहिए, केजी के अंदर। नंबर ऑफ मोल्स को ओपन किया तो फॉर्मूला बना given weight upon molecular weight. Volume को किलोग्राम, सॉरी वेट को किलोग्राम की जगह ग्राम में कर दिया तो ऊपर कर दिया थाउजेंड, नीचे कर दिया सॉल्वेंट का वेट ग्राम्स के अंदर। तो फॉर्मूला बन के क्या आया, W B upon M B into thousand upon W A in grams. W A का मतलब वेट ऑफ सॉल्वेंट। कैसे निकालोगे, तो सॉल्वेंट का वेट निकालने के लिए सोल्यूशन के वेट में से सॉल्यूट के वेट को माइनस कर लो। अगर आप सॉल्यूट के सॉल्यूशन के वेट में से सॉल्यूट के वेट को माइनस कर लोगे तो किसका वेट आ जाएगा, सॉल्वेंट का। कैपिटल जो डब्ल्यू है उसका क्या मतलब है, वेट ऑफ सॉल्यूशन, और डब्ल्यू बी का क्या मतलब है, वेट ऑफ सॉल्यूट। तो आपको सॉल्यूशन के वेट में से सॉल्यूट के वेट को माइनस कर लेना है तो सॉल्वेंट का वेट आ जाएगा। अब सॉल्यूशन का अगर क्वेश्चन में वेट नहीं दिया हुआ है, डेंसिटी दिया हुआ है और वॉल्यूम दिया हुआ है, तो वेट का फॉर्मूला क्या होगा, वॉल्यूम इंटू डेंसिटी। वॉल्यूम जो है वो आपने ले लिया वन लीटर यानी कि थाउजेंड एम एल, और डेंसिटी की वैल्यू जो भी आ जाए क्वेश्चन में जो दी हुई है उसको डी मान लीजिए, तो वेट का फॉर्मूला क्या बन गया, थाउजेंड डी, यानी सोल्यूशन के वेट का फॉर्मूला हो गया थाउजेंड इंटू डी। तो डब्ल्यू ए कैसे निकालोगे, डब्ल्यू माइनस डब्ल्यू बी करके, और डब्ल्यू की वैल्यू क्या है, thousand D minus W B. तो ये आ गया डब्ल्यू ए के लिए फॉर्मूला। लेकिन अब ये फॉर्मूला पूरा ओपन नहीं हुआ है। अब यहाँ पर एक ट्रिक समझो, ट्रिक क्या है, तो डब्ल्यू बी का जो फॉर्मूला है वो है N B upon M B.
डब्ल्यू बी का क्या फॉर्मूला है भाई? डब्ल्यू बी का मतलब है सॉल्यूट का वेट। तो सॉल्यूट का वेट कैसे निकालोगे? तो नंबर ऑफ मोल से निकालो। तो नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला होता है given weight upon molecular weight. तो आप डब्ल्यू बी के लिए फॉर्मूला बनाओगे तो क्या बनाओगे? N B into M B करोगे नहीं करोगे? ठीक है ना। तो डब्ल्यू बी के लिए फॉर्मूला बन गया N B into M B. इसको उठा के डब्ल्यू बी के अंदर पुट कर दो। एन बी का क्या मतलब है? सॉल्यूट के मोल्स। एम बी का क्या मतलब है? सॉल्यूट का मॉलिक्यूलर मास। तो फॉर्मूला बन गया thousand D minus N B into N B. ठीक है। अब इसमें क्या करना है? तो अब इसमें ये याद रखना है कि भाई मोलैरिटी का मतलब होता है number of moles upon volume, और वॉल्यूम आपने सबसे ऊपर क्या लिया था? वन लीटर। तो जब आप वॉल्यूम को वन कर दोगे तो नंबर ऑफ मोल्स यानी एनबी की जो वैल्यू है वो तो कैपिटल एम के इक्वल हो जाएगी ना। तो एनबी की वैल्यू कैपिटल एम के इक्वल रख दी आपने। तो एनबी की जगह आपने उठा के रख दिया कैपिटल एम। तो डब्ल्यू ए के लिए फॉर्मूला आ गया thousand D minus M into M B. तो ये आ गया निकल के आपके पास डब्ल्यू ए के लिए formula, that is thousand D minus M into M B. अब आप इस फॉर्मूले को सेट करोगे मेन फॉर्मूले के अंदर। तो आपने जो मोलैलिटी का मेन फॉर्मूला बनाया था वो मेन फॉर्मूला क्या था? तो मोलैलिटी का जो मेन फॉर्मूला था वो था W B upon M B into thousand upon W A. अब आप क्या करोगे इस फॉर्मूले के अंदर कि आपको डब्ल्यू ए की जो वैल्यू है उस उस वैल्यू को हटा करके thousand D minus M into M B put कर देना है, ठीक है ना। और जहां पर आपके पास W B upon M B लिखा हुआ है उसको आपको एन बी कर देना है, और एन बी जो हो गया वो मोलैलिटी, मोलैलिटी के इक्वल हो जाएगा क्योंकि वॉल्यूम कितना है वन लीटर। तो इस हिसाब से मोलैलिटी के लिए फॉर्मूला बन के आ गया capital M into thousand upon thousand D minus M into M B, that is thousand M upon thousand D minus M into M B. इसमें कैपिटल एम का मतलब है मोलैरिटी, डी का मतलब है डेंसिटी, स्मॉल एम का मतलब है मोलैलिटी, स्मॉल एम का मतलब है मोलैलिटी। तो ये रिलेशन बन करके आ गया मोलैरिटी में, मोलैलिटी में और डेंसिटी में। तो this is the relation between molarity, molarity and density.
काफी इंपॉर्टेंट रिलेशन है ये। नेक्स्ट आता है तुम्हारे पास मोल फ्रैक्शन। मोल फ्रैक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं एक्स से, और मोल फ्रैक्शन का मतलब होता है number of moles of one component divide by total number of moles. Mole fraction के अंदर आपको एक कंपोनेंट के मोल्स को टोटल मोल्स से डिवाइड करना है। टोटल मोल्स किस किस का होगा, तो टोटल मोल्स होंगे सॉल्यूट और सॉल्वेंट के। अब सॉल्यूशन में जो दो कंपोनेंट हैं उनमें से एक सॉल्यूट और दूसरा सॉल्वेंट। सॉल्यूट के मोल फ्रैक्शन को एक्स बी से रिप्रेजेंट करते हैं। निकालने का फॉर्मूला होता है number of moles of solute upon total number of moles. और अगर सॉल्वेंट का निकालना है तो सॉल्वेंट का मोल फ्रैक्शन एक्स ए से रिप्रेजेंट होगा। निकालने का formula number of moles of solvent divide by total number of moles. Total number of moles हो गया सॉल्यूट और सॉल्वेंट के मोल्स मिला करके, जिसकी वैल्यू हो गई N A plus N B के सम के इक्वल। तो दो कंपोनेंट के मोल फ्रैक्शन का सम यानी कि X A plus X B का सम हमेशा वन के इक्वल होता है। यानी कि दो में से किसी भी एक कंपोनेंट का आप मोल फ्रैक्शन कैलकुलेट कर लो तो दूसरे की वैल्यू निकालने के लिए वन में से पहले कंपोनेंट की वैल्यू को माइनस कर लो तो दूसरे के लिए अपने आप निकल के आ जाएगा। जैसे कि अगर सॉल्वेंट का निकालना है तो वन में से सॉल्यूट का माइनस कर लो, और अगर सॉल्यूट का निकालना है तो वन में से सॉल्वेंट का माइनस कर लो। यानी दो कंपोनेंट का मोल फ्रैक्शन का सम हमेशा वन के इक्वल होता है। नेक्स्ट फॉर्मूला आता है आपके पास परसेंटेज, यानी कंसंट्रेशन को एक्सप्रेस करने के टोटल मिलाकर के चार तरीके कंप्लीट हुए। पांचवा स्टार्ट होता है परसेंटेज। परसेंटेज के अंदर आता है सबसे पहला मास परसेंटेज या वेट परसेंट बोल लो। तो मास परसेंटेज या वेट परसेंट निकालने का फॉर्मूला रिप्रेजेंटेशन है डब्ल्यू बाई डब्ल्यू या M by M. Mass percentage या वेट परसेंटेज निकालने का तरीका क्या है, जिसका निकालना है उसका weight divide by total weight, total weight यानी कि सोल्यूट प्लस सॉल्वेंट का वेट इंटू हंड्रेड। एक होता है वॉल्यूम परसेंटेज। वॉल्यूम परसेंटेज का मतलब है जिसका निकालना है उसका वॉल्यूम, जैसे सॉल्यूट का volume divide by total volume. Total volume हो गया V A plus V B into hundred. Weight percent और वॉल्यूम परसेंट जनरली जब डाला गया सॉल्यूट सॉलिड हो, डिजोल्व कराया हो लिक्विड के अंदर, या गैस को किसी लिक्विड वाटर के अंदर डिजोल्व कराया हो, तो ऐसी सिचुएशन के अंदर वेट परसेंट वाला रिलेशन लगता है। लेकिन अगर लिक्विड को लिक्विड में डिजोल्व करा रहे हो तो ऐसी सिचुएशन के अंदर वॉल्यूम परसेंट का रिलेशन लगाया जाता है। तो लिक्विड को लिक्विड में डिजोल्व कराने का बेस्ट एग्जांपल हो गया एथाइल अल्कोहल वाटर, और सॉलिड को लिक्विड में एग्जांपल हो गया जैसे कि ग्लूकोज को वाटर में तुमने डिजोल्व कराया। तो जैसा कि अगर क्वेश्चन में कहता है कि five percent glucose by mass, तो मतलब ये हुआ कि डब्ल्यू बाई डब्ल्यू की कैलकुलेशन है, जिसका मतलब हुआ कि पाँच ग्राम ग्लूकोज को तुमने हंड्रेड ग्राम सोल्यूशन में डिजोल्व कराया है। जब तुम पाँच ग्राम ग्लूकोज को हंड्रेड ग्राम सोल्यूशन में डिजोल्व कराओगे तो डाला गया जो सॉल्वेंट है वो कितना हुआ, तो सोल्यूशन के वेट में से सोल्यूट के वेट को माइनस कर लो, तो सॉल्वेंट का वेट आ गया निकल करके नाइन्टी फाइव ग्राम्स। तो डब्ल्यू ए की वैल्यू यानी सॉल्वेंट की वैल्यू कितनी आ गई नाइन्टी फाइव ग्राम्स, यानी नाइन्टी फाइव ग्राम वाटर के अंदर जब फाइव ग्राम ग्लूकोज मिलाएंगे तो टोटल हंड्रेड ग्राम सोल्यूशन तैयार होगा। ये मतलब है फाइव परसेंट ग्लूकोज का।
अगला कंसंट्रेशन का फैक्टर आता है जिसको बोलते हैं पीपीएम, यानी कि parts per million. Parts per million लगाया कब जाता है? तो parts per million generally use तब करते हैं जब डाला गया सॉल्यूट का अमाउंट किसी एक गिवन सॉल्वेंट के अंदर बहुत कम हो, यानी कि जब वेरी वेरी लो कंसंट्रेशन हो सॉल्यूट की किसी एक गिवन सॉल्वेंट के अंदर, तो ऐसी सिचुएशन में सोल्यूशन की कंसंट्रेशन को एक्सप्रेस करने के लिए यूज होता है पीपीएम का फैक्टर। जैसे कि वाटर के अंदर हार्डनेस निकाल, निकालनी है तो हार्डनेस जो होती है वो सोल्यूशन के अंदर कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन की होती है, तो अभी इनका जो अमाउंट होता है वो सॉल्वेंट के अंदर बहुत कम होता है। ठीक, सिमिलरली एयर पॉल्यूटेंट्स कैलकुलेट करने हैं, सिमिलरली एयर पॉल्यूटेंट्स कैलकुलेट करने हैं, तो एयर पॉल्यूटेंट्स का जो अमाउंट होता है एयर के अंदर वो पीपीएम में कैलकुलेट होता है। पीपीएम की वैल्यू कैसे निकलती है? तो पीपीएम की वैल्यू निकालने के लिए सॉल्यूट का वेट अपॉन टोटल वेट, यानी कि सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट का वेट इंटू टेन की पावर सिक्स करना है। टेन की पावर सिक्स का मतलब क्या है? वन मिलियन। टेन की पावर सिक्स किसको रिप्रेजेंट करती है? वन मिलियन को। सिमिलरली पीपीवी अगर लिखा हुआ आ जाए तो पर वॉल्यूम पार्ट्स पर मिलियन, ठीक है। तो अब ये वॉल्यूम के टर्म में आपको एक्सप्रेस करना है, तो वॉल्यूम के अंदर V B upon V A plus V B into ten की पावर सिक्स। नेक्स्ट आता है फॉर्मेलिटी, कैपिटल एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। फॉर्मेलिटी बेसिकली कैलकुलेट होती है आयनिक कंपाउंड्स के लिए। इसका जनरल फॉर्मूला वही है जो मोलैरिटी का है, बस फर्क इस बात का है कि मोलैरिटी का जो फॉर्मूला होता है उसमें मॉलिक्यूलर मास लेते हैं जो जनरली कोवेलेंट कंपाउंड्स का होता है, और फॉर्मेलिटी वाले फॉर्मूले के अंदर आयनिक मास लेते हैं जिसको कि हम फॉर्मूला मास भी बोलते हैं। तो in case of ionic compound molarity is replaced by formality. Got it? This is the relation in which seven modes of expressing concentration is described. Next आता है हमारे पास solubility of gas. Next है हमारे पास अगला टॉपिक सॉल्युबिलिटी। गैस की सॉल्युबिलिटी किसी एक गिवन सॉल्वेंट के अंदर निकालनी है, ठीक। लेकिन इसको डिस्क्राइब करने से पहले एक सिंपल बात है, आप ये समझो कि कौन-कौन सी चीज़ें आपने इन सेवन मोड में टेम्परेचर डिपेंडेंट और टेम्परेचर इंडिपेंडेंट समझी। तो टेम्परेचर पे वो सभी क्वांटिटीज डिपेंडेंट होंगी जो कि वॉल्यूम पे डिपेंड करती हैं। वॉल्यूम पे डिपेंड कौन-कौन से फॉर्मूले आ रहे थे, तो वो वॉल्यूम पे डिपेंडेंट था आपके पास मोलैरिटी, दूसरा था नॉर्मेलिटी। मोलैरिटी और नॉर्मेलिटी दोनों किस पे डिपेंडेंट है? टेम्परेचर पर, क्योंकि दोनों के फॉर्मूले में क्या आ रहा है? वॉल्यूम। तो इसलिए कंसंट्रेशन को एक्सप्रेस करने का ये बेस्ट मेथड नहीं है। लेकिन मोलैलिटी स्मॉल एम से रिप्रेजेंट करते हैं, ये टेम्परेचर पर डिपेंड नहीं होता। मोल फ्रैक्शन के फॉर्मूले में भी वॉल्यूम नहीं आता, टेम्परेचर पर डिपेंडेंट नहीं होता, इसलिए मोलैलिटी और मोल फ्रैक्शन दोनों ही टेम्परेचर पर इंडिपेंडेंट है और ये कंसंट्रेशन को एक्सप्रेस करने के बेस्ट मेथड्स में से एक है।
नेक्स्ट आता है आपके पास solubility of gas in liquid. अब ऐसे कितने फैक्टर्स हैं जिन पर की गैस की सॉल्युबिलिटी किसी गिवन सॉल्वेंट के अंदर डिपेंड करती है। तो factors affecting solubility of gas in liquid, number one nature of gas, number one nature of gas. तो नेचर ऑफ गैस के अंदर किसी भी गैस की सॉल्युबिलिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है गैस के लिक्विफिकेशन पर। किसी भी गैस की सॉल्युबिलिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है गैस के लिक्विफिकेशन पर। जो गैस जितनी आसानी से लिक्विफाई हो जाती है उस गैस की सॉल्युबिलिटी किसी एक गिवन सॉल्वेंट के अंदर उतनी ज़्यादा होती है। ये था पहला फैक्टर। दूसरा फैक्टर है, दूसरे फैक्टर के अंदर, पहले फैक्टर के अंदर जो मैंने समझाया वो ये कि लिक्विफिकेशन डिपेंड करता है, डिसाइड करता है सॉल्युबिलिटी को। अब आपके पास दो तरह की गैस है, एक ऑक्सीजन और एक अमोनिया। तो ऑक्सीजन और अमोनिया इन दोनों गैस में से किस गैस की सॉल्युबिलिटी ज़्यादा होगी? तो ऑक्सीजन एक होमोटॉमिक गैस है, oxygen is a homoatomic gas while ammonia is a heteroatomic gas. Ammonia कैसी गैस है? हेटेरोटॉमिक। अब जितनी भी हेटेरोटॉमिक गैसेस होती हैं उनकी सॉल्युबिलिटी होमो होमोटॉमिक से ज़्यादा होती है। एक सिंपल फैक्टर, एक ट्रिक आपको यहाँ पर याद रखनी है कि हेटेरोटॉमिक गैसेस की सॉल्युबिलिटी होमोटॉमिक से ज़्यादा होती है। तो इसलिए अगर अमोनिया और ऑक्सीजन को कंपेयर करें तो अमोनिया की वाटर के अंदर सॉल्युबिलिटी ऑक्सीजन कंपैरेटिव ज़्यादा है, तो अमोनिया मोर सॉल्युबल है, ऑक्सीजन लेस सॉल्युबल है। अमोनिया का सॉल्युबिलिटी का जो एक रीज़न है वो ये भी है कि अमोनिया वाटर के साथ क्या बना लेती है? हाइड्रोजन बॉन्ड। लेकिन ऑक्सीजन वाटर के साथ क्या नहीं बनाता है? हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बना पाता है। तो ये एक बेसिक रीजन ये भी है सॉल्युबिलिटी के लिए। लेकिन आपको तो सिंपल बात ये याद रखनी है कि हेटेरोटॉमिक गैसेस की सॉल्युबिलिटी होमोटॉमिक से ज़्यादा होती है। अगला फैक्टर आता है आपके पास टेम्परेचर, यानी गैसेस की सॉल्युबिलिटी लिक्विफिकेशन पर डिपेंड करती है। दूसरा फैक्टर है टेम्परेचर। तो सॉल्युबिलिटी डायरेक्ट इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के, यानी कि अगर आप टेम्परेचर बढ़ा दें तो गैस की सॉल्युबिलिटी कम हो जाएगी, और अगर आप टेम्परेचर को कम कर दें तो गैस की सॉल्युबिलिटी बढ़ जाएगी। तो सॉल्युबिलिटी किसके इनवर्स हुआ? टेम्परेचर के, यानी टेम्परेचर बढ़ाने पर सॉल्युबिलिटी कम हो जाती है और टेम्परेचर कम करने पर गैस की सॉल्युबिलिटी बढ़ जाती है। एग्जाम्पल के तौर पर आपके पास दो तरह का वाटर है, एक कोल्ड वाटर और एक वार्म वाटर, यानी कि एक पानी हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर है और दूसरा पानी बीस डिग्री सेंटीग्रेड पर है। तो जिस पानी का टेम्परेचर हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड दिया हुआ है उस पानी का टेम्परेचर हाई है, तो उस पानी के अंदर ऑक्सीजन कम डिजोल्व होगी, जबकि जिस पानी का टेम्परेचर ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड है उस पानी के अंदर ऑक्सीजन ज़्यादा डिजोल्व होगी। इसलिए कोल्ड वाटर के अंदर फिशेज जो होती हैं वो बेटर सर्वाइव करती हैं as compare to that of the hot water. गर्मियों के अंदर फिशेज जो हैं वो एक्वेरियम की काफ़ी जल्दी डेड होना शुरू कर देती हैं। क्यों? गर्म पानी का टेम्परेचर ज़्यादा होने की वजह से ऑक्सीजन की डिजॉल्व कैपेसिटी कम हो जाती है, जबकि ठंडे पानी के अंदर ऑक्सीजन ज़्यादा डिजॉल्व होती है।
तीसरा फैक्टर आता है, काफी इंपॉर्टेंट फैक्टर है ये, जिसका नाम है प्रेशर। गैसेस की सॉल्युबिलिटी प्रेशर पर डिपेंडेंट होती है। मान लो कि पिस्टन के अंदर आपने एक लिक्विड भर लिया और उसके अंदर आपने कुछ गैस ले लिया। अब अगर आप पिस्टन को ऊपर से दबाओगे तो जो गैस है वो फोर्सफुली लिक्विड के अंदर जाकर के डिसॉल्व हो जाएगी। तो प्रेशर बढ़ाने पर गैस की सॉल्युबिलिटी इंक्रीज करती है। तो as pressure increases solubility of gas increases. This is the main factor and this factor is known as Henry law. This factor is known as Henry law. अब यहाँ पर गैस की सॉल्युबिलिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए हमने गैस का मोल फ्रैक्शन ले लिया। गैस के मोल फ्रैक्शन को हमने यहाँ पर एक्स बी से रिप्रेजेंट कर लिया। रिलेशन आया P directly proportional to X B. Relation आया P directly proportional to X B. अब अगर हम पी का एक्स बी के साथ ग्राफ खींचते हैं तो ग्राफ कैसा आएगा? स्ट्रेट लाइन, जो इस बात को रिप्रेजेंट करता है कि प्रेशर बढ़ाने से गैस की सॉल्युबिलिटी इंक्रीज करती है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन हटाया, कांस्टेंट लगा दिया के एच। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन हटा के आपने कांस्टेंट यूज किया के एच। जो यहाँ पे आप कांस्टेंट यूज कर रहे हैं उस कांस्टेंट के एच को यहाँ बोला जाता है हेनरी कांस्टेंट। इस के एच का क्या मतलब है? हेनरी कांस्टेंट। रिप्रेजेंट किससे करते हैं हेनरी कांस्टेंट को? के एच से। फॉर्मूला आया निकल के P is equals to K H into X B. Formula is P is equals to K H into X B. यहाँ पर के एच का मतलब है हेनरी कांस्टेंट। ग्राफ का स्लोप आपको हेनरी कांस्टेंट की वैल्यू बताएगा। ग्राफ का स्लोप आपको हेनरी कांस्टेंट की वैल्यू को इंडिकेट करेगा, यानी स्लोप ज्यादा तो हेनरी कांस्टेंट की वैल्यू ज्यादा, स्लोप कम तो हेनरी कांस्टेंट की वैल्यू कम। तो फॉर्मूला जो आया उसमें से आप अगर के एच की वैल्यू को निकालेंगे तो के एच की वैल्यू आएगी पी अपॉन एक्स बी निकल करके। यहाँ पर एक्स बी मोल फ्रैक्शन है तो इसकी तो कोई यूनिट होती नहीं है, तो के एच की यूनिट वही होगी जो कि प्रेशर की है। प्रेशर की यूनिट होती है एटीएम या बार या पास्कल, गॉट इट। तो जो आपके पास के एच है उस के एच की जो यूनिट होगी वो भी एटीएम बार या पास्कल के इक्वल होगी। एक सिंपल कन्वर्जन फैक्टर आपको याद रखना है कि वन एटीएम वन बार के इक्वल होता है, जिसकी वैल्यू होती है टेन की पावर फाइव पास्कल के इक्वल। वन किलो पास्कल जो होता है वो होता है टेन की पावर थ्री पास्कल के इक्वल। वन एटीएम वन बार के इक्वल, जिसकी वैल्यू होती है टेन की पावर फाइव पास्कल या न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। और वन किलो पास्कल का मतलब होता है टेन की पावर थ्री पास्कल। नेक्स्ट आता है करेक्टर ऑफ के एच। जो फॉर्मूले के अंदर हमने के एच यानी हेनरी कांस्टेंट लिया है उसके क्या करेक्टर है। एक्स बी की तो कोई यूनिट है नहीं है। फॉर्मूला आ रहा है के एच का P upon X B, X B की तो कोई यूनिट है नहीं है, तो के एच की यूनिट वही तो आएगी जो प्रेशर की है। तो जो पहला फैक्टर है वो यही है कि unit of K H is same as that of the pressure, यानी के एच की यूनिट वही होती है जो कि प्रेशर की होती है। अगला करेक्टर आता है कि के एच की वैल्यू गैस की सॉल्युबिलिटी के इनवर्स होती है।
यानी कि के एच की वैल्यू जिस सॉल्वेंट के लिए जितनी ज़्यादा होगी उस सॉल्वेंट के अंदर पर्टिकुलर गैस की सॉल्युबिलिटी उतनी कम होगी। के एच किसके इनवर्स है? सॉल्युबिलिटी के। तो के एच की वैल्यू जिस सॉल्वेंट के लिए जितनी ज़्यादा होगी उस गैस के अंदर, उस सॉल्वेंट के अंदर गैस की सॉल्युबिलिटी उतनी कम होगी। अज्यूम कर लो कि आपके पास तीन सॉल्वेंट है एक्स वाई जेड, इन तीनों सॉल्वेंट के अंदर के एच की वैल्यू दे रखी है टू थ्री फोर। तो किस सॉल्वेंट के लिए के एच की वैल्यू सबसे कम है? तो सॉल्वेंट एक्स के लिए के एच की वैल्यू सबसे कम है। तो जिस सॉल्वेंट के लिए के एच की वैल्यू सबसे कम है उस सॉल्वेंट के अंदर गैस सबसे ज़्यादा सॉल्युबल होगी। तो सॉल्युबिलिटी सबसे ज़्यादा होगी एक्स के अंदर, फिर होगी वाई के अंदर और सबसे कम होगी जेड के अंदर। Got it? तो सॉल्युबिलिटी के एच की वैल्यू के इनवर्स चलती है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, K H is inverse of solubility. तो ये के एच का दूसरा करेक्टर है। इसके अलावा तीसरा करेक्टर आता है टेम्परेचर। तो टेम्परेचर जो फैक्टर है वो ये कि के एच की जो वैल्यू होती है वो टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। टेम्परेचर बढ़ाने पर के एच की वैल्यू बढ़ जाती है। अब किसी भी गैस की सॉल्युबिलिटी इनवर्स चलती है टेम्परेचर के, तो टेम्परेचर बढ़ाने से गैस की सॉल्युबिलिटी कम हो जाती है। इसलिए हम बोल सकते हैं कि के एच की वैल्यू इन दोनों फैक्टर को अगर मिला लें तो इससे ये रिप्रेजेंट हो जाएगा कि के एच किसके इनवर्स आ रहा है, सॉल्युबिलिटी के, जो कि डिस्कस हुआ दूसरे फैक्टर के अंदर। Got it? यानी के एच की वैल्यू इनवर्स किसके होती है, सॉल्युबिलिटी के। सिंपल। तो ये हो गया हमारे पास के एच के करेक्टर कि के एच की यूनिट प्रेशर के इक्वल होती है, के एच की यूनिट सॉल्युबिलिटी के इनवर्स होती है और के एच की वैल्यू टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। हेनरी लॉ के अकॉर्डिंग प्रेशर बढ़ाने से गैस की सॉल्युबिलिटी इंक्रीज करती है। This is the Henry law. तो हेनरी लॉ का स्टेटमेंट जो है वो ये कि as pressure increases solubility increases. तो प्रेशर का फॉर्मूला हो गया के एच इंटू एक्स बी। अब अगर हेनरी लॉ के वैलिडेशन की बात करें तो ये लॉ तभी वैलिड हो पाएगा जब प्रेशर की वैल्यू बहुत ज़्यादा हाई ना हो और टेम्परेचर बहुत लो ना हो। तो in the limit Henry law is valid only when the pressure is not so high and the temperature is not too low and the gases must be non-reacting. The three important condition for the validation of the Henry law is the pressure is not too very high, temperature not too very low, the gases must be non-reacting. Numerical aspect की बात करें तो फॉर्मूला जो आपको दिया है वो दिया है P is equals to K H into X B. यहाँ पर एक्स बी की वैल्यू अगर आप निकालते हैं तो करेंगे P upon K H.
सॉल्युबिलिटी आपको गैस की निकालनी होगी क्वेश्चन में ग्राम पर लीटर के अंदर। तो एक्स बी का जो फॉर्मूला है वो है N B upon N A plus N B. अब आप N A plus N B को हटा करके यहाँ पर एक ट्रिक मैं लगा रहा हूँ, उसको यूज करिएगा। N A plus N B की वैल्यू को हटा करके आप यहाँ पर 55.5 कर दीजिए। तो एक्स बी का जो फॉर्मूला आ गया वो आ गया एन बी अपॉन 55.5। तो एन बी अपॉन 55.5 की वैल्यू इक्वल हो गई पी अपॉन के एच के इक्वल। अब आप यहाँ से एन बी के लिए फॉर्मूला निकाल लीजिए। तो एन बी के लिए फॉर्मूला आ गया P upon K H into fifty five point five. जो एन बी का आंसर आएगा वो किसमें आएगा, मोल पर लीटर में। और आपको सॉल्युबिलिटी निकालनी है जो कि आएगी ग्राम पर लीटर में। तो आपको करना क्या है, जो भी आपने नंबर ऑफ मोल्स निकाले हैं, ठीक, उस नंबर ऑफ मोल्स को आप गैस के मोलर मास से कर दीजिए मल्टीप्लाई। तो आपके पास सॉल्युबिलिटी किसमें कैलकुलेट हो जाएगी, ग्राम पर लीटर के अंदर। तो फॉर्मूला जो आया बन करके, वो फॉर्मूला आया निकल करके N B into M B. N B को हटा के आपने कर दिया P upon K H into fifty five point five, उसमें मल्टीप्लाई कर दिया एम बी का, तो सॉल्युबिलिटी कैलकुलेट हो गई ग्राम पर लीटर के अंदर। अब ये आ गया निकल करके सॉल्युबिलिटी का फॉर्मूला, जिसको कि आप क्वेश्चंस में यूज करेंगे और आप सॉल्युबिलिटी गैस की किसी एक पर्टिकुलर सॉल्वेंट के अंदर कैलकुलेट कर लेंगे हेनरी लॉ की मदद से। फॉर्मूला आया P upon K H into fifty five point five into M B. ये हुआ हेनरी लॉ का आर्टिकल पूरा कंप्लीट।
जब आप किसी लिक्विड को किसी कंटेनर में डालते हैं तो इस लिक्विड की जो वेपर्स बनती हैं वो कंटेनर के वॉल पर कुछ प्रेशर लगाती हैं, वो प्रेशर कहलाता है वेपर प्रेशर। यानी वेपर प्रेशर का मतलब है the pressure exerted by the liquid over the walls of the container is known as vapour pressure. ठीक, अब इस वेपर प्रेशर की हमें जरूरत क्या है, तो इस वेपर प्रेशर की मदद से हम चैप्टर के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट लॉ डिस्कस करेंगे जिसका नाम होगा RAOULTS LAW, जिस पर कि न्यूमेरिकल पूछा जाएगा। तो ये इसका अब न्यूमेरिकल पोर्शन है जिसके अंदर की हमने पहले डिस्कस किया है वेपर प्रेशर के बारे में, और वेपर प्रेशर के अंदर हमने सॉल्वेंट के वेपर प्रेशर को कंसिडर किया है, और ऐसे कितने फैक्टर्स हैं जिन पर कि किसी लिक्विड का वेपर प्रेशर डिपेंड करता है, तो उनमें पहला फैक्टर है नेचर ऑफ लिक्विड। पहला फैक्टर है नेचर ऑफ लिक्विड। तो नेचर ऑफ लिक्विड के अंदर किसी भी लिक्विड का वेपर प्रेशर लिक्विड के वॉलेटाइल नेचर पर डिपेंडेंट होता है। जो लिक्विड जितना ज्यादा वॉलेटाइल होगा, यानी कि जितना जल्दी वेपोरेट करेगा, उस लिक्विड के वेपर्स उतने ज्यादा बनेंगे, तो वेपर का प्रेशर भी ज्यादा हो जाएगा। यानी कि वेपर प्रेशर डिपेंड डायरेक्टली किस पर करता है, लिक्विड के वॉलेटाइल नेचर पर। तो यह है पहला factor. More volatile the nature of the liquid, more is the vapour pressure. More volatile the nature of the liquid, more is the vapour pressure. दूसरा फैक्टर आता है हमारे पास surface area. Second factor is surface area. तो किसी भी लिक्विड का जो वेपर प्रेशर है वो सरफेस एरिया पर डिपेंडेंट होता है। लिक्विड का सरफेस एरिया जितना ज़्यादा बढ़ा देंगे लिक्विड उतनी तेजी से वेपोरेट करना शुरू कर देगा। एग्जाम्पल के तौर पर आप वाटर को फ्लोर पर फैला दीजिए और उतने ही वाटर को आप एक बकेट में लीजिए, तो कौन सा पानी जल्दी वेपोरेट कर जाएगा? नेचुरल बात है, जिसको कि आपने फ्लोर पे फैला दिया उसका सरफेस एरिया बढ़ गया, तो सरफेस एरिया बढ़ने से क्या बढ़ जाएगा? इवेपोरेशन बढ़ जाएगा। इवेपोरेशन बढ़ेगा तो वेपर प्रेशर बढ़ जाएगा। Got it? तीसरा फैक्टर आता है टेम्परेचर का, most important factor, it is most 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 and most important factor, that is temperature. तो टेम्परेचर वाले फैक्टर में आ जाइए। तो मान लीजिए कि आपने लिक्विड को कंटेनर में लिया हुआ है और आपने इस लिक्विड का टेम्परेचर बाहर से बढ़ा दिया, तो टेम्परेचर बढ़ाने से लिक्विड की नेचुरल बात है वेपर्स की वैल्यू जो है वो पहले के कंपैरेटिव बढ़ जाएगी। तो इससे ये समझ में आया कि किसी भी लिक्विड का जो वेपर प्रेशर होता है वो टेम्परेचर बढ़ाने के साथ बढ़ जाता है। अगर आप टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो लिक्विड का वेपर प्रेशर बढ़ जाएगा और टेम्परेचर का कम करेंगे तो वेपर प्रेशर की वैल्यू भी कम हो जाएगी। That is vapour pressure of a liquid is directly proportional to temperature. More is the temperature, more is the vapour pressure of the given liquid. तो पहला फैक्टर था नेचर ऑफ लिक्विड, दूसरा फैक्टर था सरफेस एरिया और तीसरा फैक्टर है टेम्परेचर। तो ये तीन ऐसे मेजर फैक्टर हैं जिस पर कि किसी लिक्विड का वेपर प्रेशर डिपेंडेंट होता है। तो अब आपके पास नेक्स्ट आता है वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन, जिसमें कि हमको बेसिकली डिस्कस क्या करना है, तो हमको डिस्कस करना है RAOULTS LAW. सॉल्यूशन कब जनरेट होगा? तो सॉल्यूशन तब जनरेट होगा जब आप सॉल्वेंट को सॉल्यूट के अंदर, यानी कि सॉल्यूट को सॉल्वेंट के अंदर डिसॉल्व कराएंगे। तो सॉल्वेंट का जो वेपर प्रेशर है उसे रिप्रेजेंट कर दिया मैंने पी नॉट ए से। सॉल्वेंट के वेपर प्रेशर को मैंने रिप्रेजेंट कर दिया पी नॉट ए से, ठीक। और जो सॉल्यूट है वो दो तरीके का हो सकता है, या तो नॉन वोलेटाइल हो सकता है या फिर वोलेटाइल हो सकता है। तो सॉल्यूट जो हो सकता है किसी एक गिवन सॉल्वेंट के अंदर वो दो तरीके का हो सकता है, या तो वोलेटाइल या फिर नॉन वोलेटाइल। जो बन करके सोल्यूशन आएगा उसका प्रेशर क्या हो गया, यानी कि जब आप सॉल्वेंट को सॉल्वेंट के अंदर सॉल्यूट को मिलाओगे तो बन करके जो सोल्यूशन आएगा उसका प्रेशर कितना हो गया, पी ए। सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर कितना है, पी नॉट है। डाला गया सॉल्यूट दो तरीके का हो सकता है, नॉन वोलेटाइल या फिर वोलेटाइल। नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट के अंदर एग्जांपल जैसे कि ग्लूकोज का, ग्लूकोज या शुगर का सोल्यूशन ले लो, तो ग्लूकोज और शुगर के दोनों कैसे सॉल्यूट है, नॉन वोलेटाइल। और वोलेटाइल सॉल्यूट के अंदर एग्जांपल जैसे ले लो इथाइल अल्कोहल का, तो इथाइल अल्कोहल कैसा है, वोलेटाइल। तो अब जो डाला गया सॉल्यूट है वो वोलेटाइल भी हो सकता है और नॉन वोलेटाइल भी हो सकता है। उसके बिहाफ पर हम क्या निकालने जा रहे हैं, सोल्यूशन का वेपर प्रेशर। देखते हैं। तो पहला केस है हमारे पास, तो पहले केस के अंदर हमने वेपर प्रेशर निकाला सोल्यूशन का, vapour pressure of solution containing non volatile solute, vapour pressure of solution containing non volatile solute.
तो ये हमारे पास प्योर सॉल्वेंट है, उसकी वेपर प्रेशर को रिप्रेजेंट कर दिया हमने पी नॉट ए से। अब इस प्योर सॉल्वेंट के अंदर हमने डाला बाहर से कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट, मान लो शुगर या ग्लूकोज, तो नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट सॉल्वेंट की सरफेस पे आकर के बैठ जाएगा। अब जो सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल सरफेस से एस्केप कर रहे थे वो सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल सोल्यूशन के अंदर बैठ जाएंगे, जिसकी वजह से बन करके आने वाली जो वेपर्स हैं वो पहले कंपैरेटिव कम हो जाएगी। मान लो कि जो नई वेपर बन करके आ रही है सोल्यूशन के अंदर वो कितनी आ रही है, पी ए, पहले कितनी आ रही थी, पी नॉट ए। तो पहले जो नई वेपर्स हैं वो पुरानी वाली वेपर्स से तो कम है, तो हम ये बोल सकते हैं कि पी ए की जो वैल्यू आ रही है वो पी नॉट ए से कम आ रही है, यानी कि vapour pressure of solution is less than that of the pure solvent. यानी कि जब भी कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट आप किसी प्योर सॉल्वेंट के अंदर डालते हैं तो बन करके आने वाले सोल्यूशन का जो वेपर प्रेशर होता है वो प्योर सॉल्वेंट से हमेशा कम हो जाता है। That is P A is less than P naught A. P naught A का मतलब vapour pressure of pure solvent. अब जो सोल्यूशन बन करके आया है उस सोल्यूशन में भी जो वोलेटाइल होने वाला पार्ट है, यानी जो उड़ने वाला पार्ट है, वो है कौन, सॉल्वेंट। वो वेपर प्रेशर डिपेंड किस पे करेगा, डिपेंड तो सॉल्वेंट के मोल फ्रैक्शन पे ही करेगा। किस पे डिपेंडेंट होगा, सॉल्वेंट के मोल फ्रैक्शन पर, जिसको किससे रिप्रेजेंट किया, एक्स से। जो सोल्यूशन बन करके आया है उसमें वोलेटाइल पार्ट क्या है, सॉल्वेंट। तो बन करके आने वाले सोल्यूशन का वेपर प्रेशर किससे दिखा दिया, पी ए से। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके हुआ, एक्स ए के। Got it? Directly proportional का साइन आया, मैंने कांस्टेंट लगा दिया, कांस्टेंट का नाम हो गया पी नॉट ए। तो इक्वेशन क्या बन गई, P A is equal to P naught A X A. Equation क्या बन गई आपके पास। अब अगर आप इस इक्वेशन के अंदर एक्स ए की वैल्यू को हटा दें और एक्स ए की वैल्यू को हटा करके वन माइनस एक्स बी कर दें, तो पी ए की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी P naught A one minus X B. P naught A के अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो पी नॉट ए का आप जैसे ही अंदर मल्टीप्लाई करते हैं तो मल्टीप्लाई करने पर जो आपके पास इक्वेशन आती है वो इक्वेशन आती है निकल करके P A is to P naught A minus P naught A X B. इसको थोड़ा सा अरेंज कर लीजिए, तो जैसे ही आप इसे अरेंज करेंगे तो अरेंज करने के बाद जो आपके पास फाइनल इक्वेशन आती है वो आती है P naught A minus P A is equal to P naught A X B. ये आ गई फाइनल इक्वेशन। अब इसमें जो P naught A minus P A है, इस P naught A minus P A को बोला जाता है lowering in vapour pressure. Represent किससे कर दिया, डेल्टा पी से। तो P naught A minus P A को हटा करके आपने डेल्टा पी लिख दिया, तो डेल्टा पी की वैल्यू किसके इक्वल आ गई, P naught A into X B के इक्वल। डेल्टा पी की वैल्यू क्या आ गई, P naught A into X B के इक्वल। ठीक है, यहां से ये समझ में आ गया कि भाई ये जो डेल्टा पी है ये डेल्टा पी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके आ रहा है? एक्स बी के। और डेल्टा पी का क्या नाम है? लोवरिंग इन वेपर प्रेशर। क्या नाम है? लोवरिंग इन वेपर प्रेशर। तो ये बात हम बोल सकते हैं कि ये जो लोवरिंग इन वेपर प्रेशर होता है यानी कि डेल्टा पी, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होता है? मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट के। किसके इक्वल होता है? मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट के, that is X B. The lowering in vapour pressure is equals to mole fraction of solute, that is X B. Got it? अब आप क्या करो, इस डेल्टा पी के नीचे पी नॉट ए को ले लो, तो delta P upon P naught A is equal to किसके इक्वल हो जाएगा? एक्स बी के। अब ये जो delta P upon P naught है, delta P upon P naught बोल लो या पी नॉट ए बोल लो, इसको बोलते हैं relative lowering in vapour pressure. क्या बोलते हैं? Relative lowering in vapour pressure. दो बातें बताई, एक बताया मैंने आपको लोवरिंग इन वेपर प्रेशर और दूसरा नाम आपको बताया relative lowering in vapour pressure. यानी एक नाम आया एलवीपी का और एक नाम आया आरएलवीपी का। थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है क्योंकि डिफरेंस पूछा जाता है एलवीपी और आरएलवीपी में क्या डिफरेंस है। तो ये जो आरएलवीपी की वैल्यू आ रही है ये इक्वल आ रही है मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट के, जबकि जो एलवीपी आ रहा था यानी ये वाला पार्ट वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके आ रहा है? मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट के। ठीक है, तो ये डिफरेंस है किसके बीच में? लोवरिंग इन वेपर प्रेशर के बीच में और relative lowering in vapour pressure के बीच में। कि जो लोवरिंग इन वेपर प्रेशर होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट के, और जो relative lowering in vapour pressure होता है वो इक्वल होता है मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट के। This is the difference between LVP and RLVP. Got it? तो delta P upon P naught की वैल्यू आ गई एक्स बी के equal. Delta P upon P naught को आप क्या बोलोगे? Relative lowering in vapour pressure. और बाकी डेल्टा पी का मतलब क्या है? लोवरिंग इन वेपर प्रेशर। तो अब दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है? तो lowering in vapour pressure directly proportional होता है मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट के, जबकि relative lowering in vapour pressure जो होता है वो इक्वल होता है मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट के। और दूसरी बात कि ये जो लोवरिंग इन वेपर प्रेशर है, रिलेटिव लोवरिंग, ये एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी होती है, जबकि एलवीपी जो है वो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी नहीं होती है। सवाल उठता है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी क्या है? तो ये वो प्रॉपर्टीज होती हैं जो कि सोल्यूशन के अंदर सॉल्यूट के मॉलिक्यूल्स का आपस में टकराने की वजह से डेवलप होती हैं। जिस तरह से किसी कंटेनर में गैस के मॉलिक्यूल लगातार आपस में टकराते हैं, कंटेनर की वॉल से टकराते हैं, ठीक उसी तरह से किसी सोल्यूशन के अंदर लगातार सॉल्यूट के मॉलिक्यूल के टकराने की वजह से जो प्रॉपर्टी डेवलप होती है उस प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं? Colligative property. और ये कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी डिपेंड करती है सॉल्यूट के पार्टिकल्स के नंबर पर। किस पर डिपेंड करती है? सॉल्यूट के पार्टिकल्स के नंबर पर। और एक्स भी किस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है? सॉल्यूट को ही तो रिप्रेजेंट कर रहा है, सॉल्यूट का मोल फ्रैक्शन ही तो है। तो ये जो आर एल वी पी है ये तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, लेकिन जो एल वी पी है वो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी नहीं है क्योंकि ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एक्स बी के। ठीक, बाकी डिटेल में कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी क्या है वो हम चैप्टर के नेक्स्ट पार्ट के अंदर जरूर डिस्कस करेंगे। तो ये दोनों के बीच में आ गया डिफरेंस।
एलवीपी और आरएलवीपी में। अब ये जो delta P upon P naught निकाला है जिसकी वैल्यू एक्स बी के इक्वल आ रही है, इसमें हम डेल्टा पी को अगर वापस ओपन कर लें तो वापस ओपन करके क्या लिख सकते हैं, तो हमने इसे वापस ओपन कर लिया और वापस ओपन करके लिख लिया P naught A minus P A, और पी नॉट की जगह क्या लगा दिया, पी नॉट ए की वैल्यू को। पी नॉट की जगह आपने लगा दिया पी नॉट ए और डेल्टा पी की जगह आपने क्या लगा दिया, P naught A minus P A. इसकी वैल्यू किसके इक्वल आ रही है, एक्स बी के इक्वल आ रही है। यहां से स्टार्ट होता है आपके पास RAOULTS LAW। RAOULTS LAW का स्टेटमेंट ये कहता है कि the R L V P is always equals to the mole fraction of solute. RAOULTS LAW के according the relative lowering in vapour pressure is equals to the mole fraction of solute. This statement is known as RAOULTS LAW. Whenever a non-volatile solute is added in a pure solvent, the vapor pressure of the solution decreases. The relative lowering in vapor pressure of the solution is equals to the mole fraction of solute. The statement is RAOULTS LAW. Got it? Second case है, अगर सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों ही वोलेटाइल है, अगर सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों वोलेटाइल है तो स्टेटमेंट आएगा फॉर बोथ वोलेटाइल कंपोनेंट। तो अगर दोनों वोलेटाइल होंगे तो बन करके जो सोल्यूशन आएगा उसमें सॉल्यूट का भी प्रेशर होगा और सॉल्वेंट का भी प्रेशर होगा, तो टोटल प्रेशर जो हो गया वो किसके इक्वल हो गया, पी ए प्लस पी बी के। तो राउल्ट्स का जो सेकंड स्टेटमेंट है वो ये, the total pressure of a solution containing both volatile component is equals to the sum of the partial pressure of each component, that is P A plus P B. अब जो पी ए है इसकी वैल्यू किसके इक्वल है, P not A X A के, और पी बी की वैल्यू किसके इक्वल लिखोगे, P not B X B के। ये दोनों वैल्यू उठा करके ऊपर वाले स्टेटमेंट के अंदर डाल दो तो आपके पास पी टोटल की वैल्यू आ जाएगी, that is P total is equal to P naught A X A plus P naught B X B. This is the value of P total. This is RAOULTS LAW for the case where the both component are volatile, indicating that P total is equals to P naught A X A plus P naught B X B. वो लाइन जो कि दोनों P naught A P naught B को टच कर रही है वो कहलाएगी पी टोटल। ऊपर वाली लाइन हो गई पी टोटल, एक हो गया पी ए, एक हो गया पी बी, दोनों को लेके हमने ऐड कर दिया तो टोटल वैल्यू कितने के इक्वल आएगी, पी ए प्लस पी बी के सम के इक्वल। अब वो सोल्यूशन जो कि इस ग्राफ को फॉलो करते हैं ऐसे सोल्यूशन कहलाते हैं आइडियल, और जो इस ग्राफ को फॉलो नहीं करते हैं वो कहलाते हैं नॉन आइडियल। तो अगला टॉपिक हमारे पास स्टार्ट होता है जिसका नाम है ideal solution and non ideal solution. सबसे पहले डिस्कस करने जा रहे हैं आइडियल सोल्यूशन के बारे में, यानी कि आइडियल सोल्यूशन बेसिकली वही होते हैं जो कि RAOULTS LAW को ओबे करते हैं। दो solution which obeys RAOULTS LAW are known as ideal solution.
RAOULTS LAW ओबे कराने के लिए कंडीशन क्या है? तो RAOULTS LAW ओबे कराने के लिए कंडीशन जो है वो सबसे पहली कंडीशन है कि सोल्यूशन जो होना चाहिए वो होना चाहिए डाइल्यूट, और डाला गया सोल्यूट जो होना चाहिए वो होना चाहिए नॉन इलेक्ट्रोलाइट। पहली कंडीशन क्या है? सोल्यूशन डाइल्यूट होना चाहिए और डाला गया सोल्यूट नॉन इलेक्ट्रोलाइट होना चाहिए। दूसरी कंडीशन, मिक्स करने पर हीट में कोई चेंज नहीं आना चाहिए, यानी डेल्टा एच मिक्सिंग की वैल्यू जीरो होनी चाहिए, यानी कि सोल्यूशन ना तो एक्सोथर्मिक होना चाहिए ना ही एंडोथर्मिक होना चाहिए। तीसरी कंडीशन, डेल्टा वी मिक्सिंग की वैल्यू, तो डेल्टा वी मिक्सिंग की वैल्यू जीरो होनी चाहिए, यानी मिक्स करने पर वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं आना चाहिए। मान लीजिए कि इनिशियली आपने सॉल्यूट और सॉल्वेंट के 25 25 एमएल लिए, तो दोनों का मिलाकर के टोटल इनिशियल वॉल्यूम कितना हो गया, 50 एमएल। और सोल्यूशन बनने के बाद फाइनल वॉल्यूम कितना काउंट हुआ, 50 एमएल। तो वॉल्यूम का चेंज निकाला फाइनल माइनस इनिशियल करके, तो चेंज कितना आया, जीरो। तो डेल्टा वी मिक्सिंग की वैल्यू क्या आ रही है, जीरो। इसका मतलब सोल्यूशन में किसी भी तरह का ना तो कोई एक्सपेंशन हुआ ना कंप्रेशन हुआ। चौथी बात, जो टोटल प्रेशर आना चाहिए वो P naught A X A plus P naught B के सम के इक्वल आना चाहिए। टोटल प्रेशर की वैल्यू कितनी आनी चाहिए, P naught A X A plus P naught B X B के सम के इक्वल। पांचवी कंडीशन, जो पांचवी बात है वो ये कि जो नया इंटरेक्शन बना बने सॉल्यूट और सॉल्वेंट के बीच में, ए और बी का मतलब सॉल्यूट और सॉल्वेंट, तो जो नए इंटरेक्शन की वैल्यू आए वो पुराने इंटरेक्शन के सिमिलर आए। पुराना इंटरेक्शन यानी solvent solvent that is A A and solute solute यानी कि बी बी, यानी कि जितनी बॉन्ड स्ट्रेंथ ए और ए के बीच में हो, बी और बी के बीच में हो, उतनी ही बॉन्ड स्ट्रेंथ ए बी के बीच में भी होनी चाहिए। अगर ऐसा हो जाए तो बन करके आने वाला सोल्यूशन कैसा होगा, आइडियल सोल्यूशन। तो ये है पांच मेजर पॉइंट किसके लिए, आइडियल सोल्यूशन के लिए। तो आइडियल सोल्यूशन का मतलब वो सोल्यूशन जो कि RAOULTS LAW को ओबे करते हैं। कंडीशन क्या है, सोल्यूशन कैसा होना चाहिए, डाइल्यूट होना चाहिए और डाला गया सोल्यूट जो होना चाहिए वो नॉन वोलेटाइल होना चाहिए, प्लस नॉन इलेक्ट्रोलाइट भी होना चाहिए। नॉन इलेक्ट्रोलाइट का मतलब आयंस ना दे।
तो अब तुम्हारा नेक्स्ट स्टार्ट होता है non ideal solution. Non ideal solution का मतलब ये होता है कि वो सोल्यूशन जो कि राउल्ट्स के लॉ को ओबे ना करे, उन सोल्यूशन को नॉन आइडियल बोलते हैं जो कि राउल्ट्स के लॉ को ओबे नहीं करते हैं। ऐसे सोल्यूशन के लिए डेल्टा एच मिक्सिंग की वैल्यू जीरो नहीं होती है। ऐसे सोल्यूशन के लिए डेल्टा वी मिक्सिंग की वैल्यू जीरो के इक्वल नहीं होती है। पी टोटल की value P naught A X A plus P naught B X B के सम के इक्वल नहीं आती है। नए इंटरेक्शन जो सोल्यूट और सॉल्वेंट के बीच में बनते हैं वो पुराने इंटरेक्शन के सिमिलर भी नहीं होते हैं। तो दो solution that do not obey Raoult's law are known as non-ideal solution. ऐसे सोल्यूशन के लिए डेल्टा एच मिक्सिंग की वैल्यू जीरो, पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन, ऐसे सोल्यूशन के लिए डेल्टा वी मिक्सिंग की वैल्यू भी जीरो। तीसरी कंडीशन, पी टोटल की value P naught A X A plus P naught B X B के सम के इक्वल नहीं होता है।
और जो नए इंटरेक्शन होते हैं, नए इंटरेक्शन की वैल्यू पुराने इंटरेक्शन के सिमिलर नहीं होती है, यानी कि ए और बी के बीच में जो नया बॉन्ड स्ट्रेंथ होगा वो पुरानी बॉन्ड स्ट्रेंथ के इक्वल नहीं बैठेगा। अब ये जो नॉन आइडियल सोल्यूशन होते हैं वो होते हैं बेसिकली दो टाइप के, कुछ होते हैं पॉजिटिव डेविएशन वाले और कुछ होते हैं नेगेटिव डेविएशन वाले। यानी नॉन आइडियल सोल्यूशन होते हैं दो टाइप के, number one positive deviation, number two negative deviation. हम सबसे पहले बात करते हैं पॉजिटिव डेविएशन वालों की। तो जितने भी पॉजिटिव डेविएशन वाले सोल्यूशन होते हैं उनके अंदर जो नया इंटरेक्शन होता है वो पुराने इंटरेक्शन के, के कंपैरेटिव वीकर होता है। जो नया इंटरेक्शन होता है वो पुराने इंटरेक्शन के कंपैरेटिव कैसा होता है, वीकर। अब अगर बॉन्ड वीक होगा तो सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों उड़ जाएंगे। अगर दोनों उड़ जाएंगे तो टोटल प्रेशर की जो वैल्यू है वो बढ़ जाएगी, यानी टोटल प्रेशर की जो वैल्यू आएगी वो बढ़ी हुई आएगी किसके comparative, P naught A X A plus P naught B X B के कंपैरेटिव। मिक्स करने पर वॉल्यूम में किसी तरह का कोई चेंज नहीं आता है आइडियल सोल्यूशन के अंदर, लेकिन नॉन आइडियल के केस के अंदर मिक्स करने पर जो वॉल्यूम में चेंज आता है उसकी वैल्यू ग्रेटर देन जीरो हो जाती है। वॉल्यूम में चेंज जीरो से ज़्यादा आ रही है तो इसका मतलब ये हुआ कि जो नया इंटरेक्शन है वो नया इंटरेक्शन पुराने इंटरेक्शन के कंपैरेटिव एक वीकर इंटरेक्शन है, जिसकी वजह से सोल्यूशन के अंदर एक्सपेंशन देखने को मिलता है। जब एक्सपेंशन होता है तो जिसकी वजह से फाइनल वॉल्यूम की वैल्यू इनिशियल वॉल्यूम से ज़्यादा आ जाती है, तो डेल्टा वी मिक्सिंग की वैल्यू जीरो से ज़्यादा चली जाती है। साथ ही साथ मिक्स करने पर एंथैल्पी रिएक्शन का जीरो से ज़्यादा हो जाता है, जो इस बात को रिप्रेजेंट करता है कि रिएक्शन कैसी है, एंडोथर्मिक। एंडोथर्मिक का मतलब सॉल्यूट और सॉल्वेंट को मिलाते ही सोल्यूशन कैसा हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा, that is solution become colder. अगर ये सिचुएशन आ जाए तो डेल्टा एच मिक्सिंग की वैल्यू क्या होगी, जीरो से ज़्यादा। ये सारी बातें किसकी हैं, पॉजिटिव वालों की, ठीक है। तो पॉजिटिव वालों में बताया कि जो नया इंटरेक्शन होता है वो पुराने इंटरेक्शन कंपैरेटिव वीकर होता है, जबकि नेगेटिव डेविएशन वालों के अंदर जो नया इंटरेक्शन होगा वो पुराने इंटरेक्शन कंपैरेटिव कैसा होगा, स्ट्रॉन्गर। पी टोटल की value P naught A X A plus P naught B X B के सम से कम निकलेगी। कम क्यों निकलेगी, तो वो इसलिए कि जो नया बॉन्ड बना है वो नया बॉन्ड है स्ट्रॉन्गर, जिसकी वजह से बॉन्ड टूटेगा नहीं, जिसकी वजह से सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों उड़ेंगे नहीं, तो बन करके आने वाले सोल्यूशन का जो प्रेशर होगा वो एकदम कम हो जाएगा, जिसकी वजह से पी टोटल की value P naught A X A plus P naught B X B के सम के से कम आएगी। अब अगर प्रेशर कम आ रहा है तो ऑब्वियस ही बात है फाइनल वॉल्यूम की वैल्यू जो है वो इनिशियल वॉल्यूम से कम आ रही है, तभी प्रेशर की वैल्यू गिर रही है। मिक्स करने पर वॉल्यूम का जो चेंज आता है वो नेगेटिव के अंदर आता है, मतलब कि सोल्यूशन के अंदर कंप्रेशन देखने को मिलता है, सोल्यूशन के अंदर कंप्रेशन देखने को मिलता है।
मिक्स करने पर एंथैल्पी चेंज जो आता है उसकी वैल्यू जीरो से कम होती है, यानी सॉल्यूट और सॉल्वेंट को मिक्स करने पर सॉल्यूशन एकदम कैसा हो जाता है, गर्म हो जाता है, यानी सॉल्यूशन बिकम वार्म। अगर गर्म हो गया तो डेल्टा एच मिक्सिंग की वैल्यू क्या होगी, less than zero, that is negative, जबकि पॉजिटिव वालों के अंदर क्या होता है, ग्रेटर देन जीरो। अगला पॉइंट आता है पॉजिटिव वालों के अंदर कि जितने भी पॉजिटिव डेविएशन वाले होते हैं, ये जितने भी पॉजिटिव डेविएशन वाले हैं ये सब के सब बनाते हैं, पॉजिटिव वाले जितने भी हैं ये सब के सब बनाते हैं मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप। क्या बनाते हैं, मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप। पॉजिटिव वाले क्या बनाते हैं, मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप, जबकि नेगेटिव वाले जितने भी होते हैं ये बनाते हैं सबके सब मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप। पॉजिटिव वालों के अंदर एग्जांपल में बात करें तो पॉजिटिव वालों के एग्जांपल के अंदर आपका बेस्ट एग्जांपल है इथाइल अल्कोहल और वाटर। 95% इथाइल अल्कोहल और लगभग 5% वाटर मिल करके बनाता है पॉजिटिव डेविएशन का सोल्यूशन। और नेगेटिव वालों के अंदर बेस्ट एग्जांपल के अंदर अगर आ जाए तो एच सी एल वाटर हुआ, एच ओ थ्री वाटर हुआ। इसके अलावा पॉजिटिव वालों के अंदर अदर एग्जांपल्स में आ जाए तो क्लोरोफॉर्म वाटर हुआ, इथाइल अल्कोहल से कार्बन टेट्राक्लोराइड हुआ, कार्बन डाइसल्फाइड एसीटोन हुआ, ठीक। अब नेगेटिव वालों के अंदर क्लोरोफॉर्म बेंजीन हुआ, ये सब किसके अंदर एग्जाम्पल आएंगे, नेगेटिव वालों के अंदर, सही है। तो ये थे पॉजिटिव और नेगेटिव डेविएशन, ये दोनों के आ गए ग्राफ। पॉजिटिव और नेगेटिव डेविएशन के हमारे पास क्या ग्राफ है, तो ग्राफ के अंदर पॉजिटिव वालों के अंदर पी टोटल की वैल्यू पी ए से ज्यादा, पी बी का ग्राफ, पी बी, पी, पी टोटल का ग्राफ, और यहाँ सारी ग्राफ लाइन आपको नेगेटिव वालों के अंदर नीचे से कर देनी है। पॉजिटिव वालों में सारी ग्राफ लाइन आपको ऊपर से लेनी है और नेगेटिव वालों के अंदर सारी ग्राफ लाइन आपको नीचे से लेनी है। ये है नॉन आइडियल के ग्राफ, पॉजिटिव वालों के और नेगेटिव वालों के। ये डिफरेंस कम से कम 3 मार्क्स के अंदर आएगा, बोर्ड एग्जाम्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। ये लेक्चर कंप्लीट हुआ।